तुप निश्वागत है मैं हूनितिन चौधरी इस समय मैं मुझफण नगर के संबलेडा गाउं में हूँ जो तैसिल जानसट के अंतरका ते गाउं है बाजी क्या नाव है आपका मेरा नाम बलभीर सेंग है गाउं संबलेडा है तैसिल जानसट है जिला मुझफण नगर है य अजया है जाता है तो हम क्यों क्यों कि इसमें बैनिफिट है इसमें यह जादे पीच में बात यह है जो किसान क्यों नहीं कर रहे हैं क्या घबराहट है सब्सक्राइब सिद्धे हैं से गाड़ी कहते हैं पहले लोगे वागी हुमारे काते हैं ना ने यहाँ ने घर आप अगर आगे जाने में मार्च महिने में 36 घंग भी रसमी जाएगा दिल्ली के लिए लिए दिल्दाइंट ना चाहिए गन्ना देखो बड़िया होना चाहिए होना चाहिए तो इसलिए उसको खुला होना चाहिए जो रस्म के लिए है उसको खुला चाहिए और चोड़े-खूद की क्या चाहिए चाहिए जो विदी है इसके बारे मताएंगे आपने मतलब कितने फुट पर यह गना लगाया है और आने वाले समय में हम पांच फुट पर ले जाएंगे इसको बीच में अलू लगाया था पहले आपने ले ली थी अब इस बार भी जो अब इसे जो देंगे क्योंकि बीज कम लगाएंगे अगर वैसे लगाएंगे तो जादे लेगा निगलेगा पचास चालीस निगल आते हों तीन महीने की फसल से कोई नुपसान नहीं कोई नुपसान नहीं बैनी फैट है जादे वैनिफैट है अगर चाहिए तो एक फचल और बीले सकते हैं अब आलू खोड़ के हम गोबी की फसल भी ले सकते हैं इसा क्यों नी कर रहे हैं अप यह ने हम ने बनाई हुए हैं यह मिसाल नोगों को बताएंगे इसमें रस्ते के लिए नया खेत त्यार किया है भी लोग जाते जाते देखें इसके आलू आप एक तरफ लगाते हैं से बैड मे प्रफते वास निदेज देना क्या छाहेंगे आप किसानों को यही संदेश देड़ना चाहते हैं कि इसी को फसल को वो इसी वीदी से वह जाते इसी में बैनीफट है दूसरे में बैनीफट काम है।